तो Hello Guys, तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। जी हाँ गाइस, काफ़ी लोग कहते हैं कि भाई हमारे जो बॉडी में ना ताकत नहीं है, एनर्जी नहीं है, ताकत नहीं है कि हम इतना भी वेट है 20 किलो 30 किलो ये उठा सके, तो हमारे बॉडी में कुछ भी ताकत नहीं है। खास करके जो बिगिनर लोग हैं, जिन लोगों ने अभी भी जिम ज्वाइन किया है, तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि अगर आप जिम जाते हो तो भी आपकी ताकत है वो आप बढ़ा सकते हो। अगर आप जिम नहीं जाते हो या फिर आप जाना नहीं चाहते हो या फिर आपके घर वाले जिम जाने नहीं देते तो भी आप आपकी ताकत बढ़ा सकते हो। तो जी हाँ गाइस, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Instagram पे मुझे ज़रूर फॉलो कीजिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस फर्स्ट हम बात करते हैं कि ताकत यानी क्या होती है, मतलब ताकत हम किसे कहते हैं। तो गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि मान लीजिए कि अगर आपको किसी ने वेट दिया है उठाने को या फिर कुछ घर का काम है, जैसे कि मान लो कि सिलेंडर, अगर आप वो वेट भी अगर उठा नहीं सको तो मान लीजिए कि आपके बॉडी में ताकत नहीं है। टू टाइप की ताकत है, मतलब एक ताकत है और एक Stamina भी है। जैसे कि अगर मान लो कि वही सिलेंडर आपको सिर्फ उठाना है, उठा के रख देना है, तो इसमें सिर्फ ताकत का यूज़ हुआ है, मतलब सिर्फ ताकत आपकी बॉडी में कम है। अगर वही सिलेंडर आपको उठा के कहीं दूर लेके जाना है तो उसके साथ आपको ताकत प्लस Stamina ये दोनों भी चाहिए। तो गाइस अगर आपका भी Stamina कम है तो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगी, आप वो वीडियो ज़रूर देखिए इस वीडियो के बाद। तो गाइस तो हम बात करेंगे कि हम हमारी जो ताकत है वो कैसे बढ़ाए, और मैं आपको कुछ इस वीडियो में कुछ फूड्स बताऊंगा, वो आपको फूड आपको खाने हैं ताकि आपकी जो ताकत है वो बढ़ जाए। जी हाँ गाइस, तो गाइस फर्स्ट हम बात करते हैं कि हमें एक्सरसाइज कौन सी करनी चाहिए ताकि हमारी जो ताकत है वो जल्दी बढ़ जाए। तो गाइस आपको क्या करना है, अगर आप जिम जाते हो तो बहुत ही बढ़िया है। तो जिम में क्या करना है आपको गाइस, जितने भी हेवी वर्कआउट है, जी हाँ गाइस, जैसे कि हेवी वर्कआउट में क्या आता है, deadlift. जी हाँ गाइस, the best exercise है वो deadlift. आपकी आपकी अगर ताकत गेन करना है, आपको अगर ताकत बढ़ानी है ना, तो deadlift सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है। deadlift है, स्क्वाट है, तो ये सब एक्सरसाइज कीजिए। अगर आपका Stamina कम है तो आप रनिंग कीजिए, जी हाँ गाइस, रोप स्किपिंग कीजिए। तो ये सब ये अगर एक्सरसाइज करेंगे तो आपको जो Stamina है ना वो गेन हो जाएगा। और जितना भी हेवी वर्कआउट है जैसे कि deadlift, स्क्वाट वगैरह, तो ये सब करने से आपकी ताकत गेन हो जाएंगी। तो गाइस हम बात करते हैं कि जो दुबले पतले लोग हैं तो वो जल्दी Stamina गेन कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, वो रनिंग वगैरह करके जल्दी उनका Stamina गेन कर सकते हैं। पर वो अगर ताकत अगर बढ़ाना चाहते हैं तो उनको क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले अच्छा वर्कआउट करना पड़ेगा, उनके जो मसल है वो बड़े करने पड़ेंगे। इतने छोटे छोटे मसल रहते हैं उनके क्या वेट उठा पाएंगे वो, तो उनको उनके जो मसल है वो बड़े करने पड़ेंगे। ताकत हमारे बॉडी में इन मसल से ही आती है। जी हाँ गाइस, ताकत मसल ही हमें प्रोवाइड करता है, जिसके पास जितना ज़्यादा मसल उसके पास उतनी ज़्यादा ताकत। जी हाँ गाइस, ये मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस अगर आप जिम नहीं जाते हो फिर भी आपको आपकी ताकत गेन करना है तो सबसे बेस्ट है आपके लिए डिप्स। जी हाँ गाइस, अलग अलग वेरिएशन के डिप्स आते हैं, वो आप कीजिए। नेक्स्ट है पुलअप्स। जी हाँ गाइस, पुलअप्स कीजिए, घर पे ही पुलअप्स कीजिए, तो उससे भी आपकी जो ताकत है ना, ओवरऑल बॉडी का वर्कआउट हो जाता है उसमें। पुलअप्स में सबसे बेस्ट है वो, तो उसमें भी आपकी जो ताकत है ना वो बहुत ही जल्दी गेन हो जाएंगी। और गाइस बहुत लोग कहते हैं कि भाई हम खाना क्या खाएं, मतलब हमें डाइट में कौन सी फूड ऐड करना चाहिए ताकि हमारे जो मसल्स है वो बढ़े और हमारी ताकत भी बढ़े। तो सबसे पहले गाइस आप आपकी डाइट में होना चाहिए Oats. जी हाँ गाइस, आपकी डाइट में Oats होना चाहिए, या फिर आप एक शेक बना सकते हो। मैं आपको क्विक शेक बताता हूँ। Oats ले लीजिए, उसमें Peanut Butter डाल लीजिए, उसमें एक बनाना डाल दीजिए, और आप चाहे तो उसमें थोड़ा ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। थोड़ा ब्लेंडर में मिक्स कर लीजिए और उसको मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक आपको इसको पीना है। तो ये बहुत ही बेस्ट है, आपकी जो बॉडी का ताकत है ना वो बढ़ाने के लिए सबसे बेस्ट है। गाइस मैं आपको नेक्स्ट बताऊंगा कि रात को आपको जो खजूर आते हैं ना, खजूर वो रात को आ, मतलब पानी में भिगो के रखने हैं और मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक आपको 2 या फिर 3 खा लेना है। इससे भी आपकी ताकत है ना वो बहुत ही बढ़ जाएंगी। और गाइस बहुत लोग कहेंगे कि क्या भाई हम जो ये आता है टेस्टोस्टेरोन बूस्टर वो ले सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप किसी भी अच्छे ब्रांड का टेस्टोस्टेरोन बूस्टर भी ले सकते हो, नेचुरल टेस्टोस्टेरोन बूस्टर, या फिर आप Ashwganda वगैरह भी इसमें यूज़ कर सकते हो। ताकत बढ़ाने के लिए, Stamina बढ़ाने के लिए ये बहुत ही कारीगर है, आयुर्वेदिक है, तो आप आपकी डाइट में इसे ज़रूर ऐड कीजिए। और जो मैंने आपको फूड बताया है, एक शेक बताया है और एक खजूर वाला जो आइटम बताया है आपको, तो वो आपकी डाइट में ऐड कीजिए। और एक महीना आपको सिर्फ एक मंथ इसको डेली बेस पर आपको गैप न देते हुए आपको फॉलो करना है, और आप देखिए कि आपका जो रिजल्ट है ना एक मंथ में आपको दिखाई देना स्टार्ट हो जाएगा, आपकी जो ताकत है ना वो ग्रो हो जाएंगी। तो गाइज़ तो यही मेरा आज का लेक्चर था ताकत के बारे में। और आपको और किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए मुझे मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको भाई हमें इस इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के लिए इतना ही। सप्लीमेंट खाइए, बॉडी बनाइए। जय बजरंगबली, जय हिंद।